Dear student, I welcome you again in this Sachchidanand learning channel. It is English class 12. इसमें हम Vistas का चैप्टर थर्ड आज हम लोग पढ़ेंगे, Journey to the end of the Earth. इसके पहले हमने चैप्टर 1 और चैप्टर 2 बता चुका हूँ Vistas का, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पड़ा हुआ है, वहाँ से आप चेक कर पाएंगे। तो धरती के अंत का जो सफ़र है, यात्रा है, तिसानी दोषी इसकी लेखिका हैं। तो इसमें जो लेखिका हैं वो धरती के अंत यानी कि धरती पर जो एक महाद्वीप है, अंटार्कटिका महाद्वीप, जो कि लगातार ठंड बनी रहती है, जहां पवन धाराएं बहुत ही तेज़ी से बहती हैं, बर्फीली स्थान है, तो वहां पर कुछ अपने छात्रों के साथ जाती हैं और वहां के अनुभवों को, अ, शेयर करती हैं, बताती हैं। आगे उन्होंने बताया कि किस प्रकार से ये जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है हमारी धरती के पर्यावरण को हताहत कर रहा है, विनाश कर रहा है और आने वाले समय में इसके क्या दूरगामी परिणाम होंगे। आइए इस चैप्टर के समरी को हम लोग समझते हैं। तो this story starts with Russian vessel by Tishani Doshi. तो तिसानी दोषी, अ, जो इसकी लेखिका हैं इस चैप्टर के, अ, उनके द्वारा रशियन जो जलयान है उसके साथ ही ये जो स्टोरी है आरंभ होती है। वेसल मीन्स होता है जलयान, जलपोत। The author Tishani Doshi started her journey for the coldest, driest and windiest continent of the world, Antarctica. तो दुनिया का जो सबसे ठंडा, कोल्डेस्ट, सबसे सूखा और सबसे तेज हवाओं वाला जो महाद्वीप है, कंटिन-, कंटिनेंट है, वो अंटार्कटिका महाद्वीप है, उसकी सफ़र पर वो निकल पड़ी है। The author crossed 9 time zones, 6 checkpoints and 3 bodies of water and at least as many ecospheres. Ecospheres माने वायुमंडल। तो जो लेखिका है वो 9 टाइम जोन्स यहाँ पर, अ, बात किया जा रहा है कि 9 समय विभाग, 6 चेक पोस्ट और ऐसे ही 3 समुद्र यहाँ पर दिया है कि, उम, 3 बॉडीज ऑफ वाटर यानी कि वो समुद्री स्थलों का जिक्र किया जा रहा है, 3 समुद्री, अ, स्थल and at least as many ecospheres, और ऐसे ही कई वायुमंडलों से उनको जाना पड़ा अंटार्कटिका महाद्वीप तक पहुंचने में। She had visited more than 100 hours, और वहां पहुंचने में उनको 100 घंटे से ज़्यादा वक्त लगा। आगे इसमें क्या जिक्र किया गया है कि 650 million years ago a giant amalgamated southern super continent Gondwana, southern super continent Gondwana did indeed, indeed exist centred रफली around the present day Antarctica.
तो यह ऐतिहासिक बात बताई जा रही है कि छः six hundred and fifty million years अर्थात छः अरब पाँच करोड़ वर्ष पहले की ये बात है। एक गोंडवाना क्षेत्र था, गोंडवाना एक भूभाग होता है धरती का, एक विशालकाय मिश्रित द्वीप के। और उस द्वीप में बताया जा रहा है कि there was no any trees building and billboards, यानी कि वहाँ पर कोई भी बिल्डिंग, न तो पेड़ है, न कोई इमारतें हैं, न कोई बिल बोर्ड्स है, कोई विज्ञापन ही विज्ञापन पट जहाँ पर विज्ञापन इत्यादि छपते हैं तो उसको बोलते हैं बिल बोर्ड्स इत्यादि वहाँ पर नहीं थे उस एरिया में। There was an all pervading silence, एक सर्वव्यापी, ऑल परवेडिंग माने सर्वव्यापी सन्नाटा था वहाँ पर। फिर the author told us that the rapid increase of human populations has left us battling with other species for limited resources. यहाँ पर लेखिका बता रही हैं कि तेजी से बढ़ती हुई जो जनसंख्या है, ह्यूमन पॉपुलेशन, मानव की जो जनसंख्या है, जो रैपिड माने तेज गति से इंक्रीज हो रही है, बढ़ती है, बढ़ती जा रही है, हैज लेफ्ट अस बैटलिंग, हमें क्या करने के लिए छोड़ दिया, हमें लड़ने के लिए छोड़ दिया है। किस चीज़ के लिए? फॉर लिमिटेड रिसोर्स, हमारी जो सीमित संसाधन है वो अपने ही स्पीसीज प्रजातियों के साथ हम उनसे लड़ रहे हैं, उनके लिए हमें छोड़ दिया गया है जो हमारी तेज़ी से बढ़ती हुई पॉपुलेशन है उनके द्वारा। हम संसाधनों के लिए अपने ही लोगों से संघर्ष करते नजर आ रहे हैं, लड़ रहे हैं। आगे उस अंटार्कटिका महाद्वीप और गोंडवाना इलाके का आगे जिक्र करती हुई बताई हैं कि continuous burning of fossil fuels increased the CO2 gas and it made a blanket of CO2 around the world which is increasing the average global temperature. तो continuous burning of the fossil fuels, यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि जो हमारे ईंधन हैं, खास करके फॉसिल फ्यूल्स हैं, अर्थात जो जीवाश्म ईंधन होते हैं, उनका लगातार जलते रहने से increased the CO2 gas, carbon dioxide gas बढ़ गई है, and it made a blanket of CO2 around the world, और संसार के चारों तरफ एक चादर बन गया है कार्बन डाइऑक्साइड गैस का around the world, which is increasing the average global temperature, जिसके वजह से हमारी जो ग्लोबल टेम्परेचर है यानी धरती का जो तापमान है औसतन लगातार बढ़ रहा है कार्बन डाइऑक्साइड गैस के रिलीज होने से। Scientists warn that a further depletion in the ozone layer, और हमारी धरती के ऊपर जो ओजोन लेयर है, ओजोन परत है वायुमंडल में, आ, वो विनाश हो रहा है। साइंटिस्ट वार्म हमें warn that a further depletion in the ozone, माने ये बता रहे हैं कि आगे ओजोन का क्षयीकरण होता जा रहा है ओजोन लेयर का। तो ओजोन परत के क्षय होने से क्या प्रभावित होगा? It will affect the activity of phytoplankton which will affect the lives lives of all marine animals, birds and carbon cycle also. तो क्या होता है कि ओजोन परत नष्ट होगी तो जो फाइटोप्लैंक्टन है यानी कि जो क्रियाकलाप है जीव जंतुओं के अंतर्गत, which will affect the lives of all marine animals, माने यह क्या करेगा, यह जो समुद्री जीव जंतु हैं और ये पक्षियां हैं आ, उनको ये प्रभावित करेगा। एंड कार्बन साइकिल एल्सो, और वो ऊपर जो वायुमंडल में कार्बन चक्र है धरती पर उसे भी प्रभावित करेगा। The author has describes about the beautiful things of the sea, आगे आ, समुद्र के उन सुंदर चीज़ों का जिक्र किया गया है लेखिका के द्वारा। In the end the author said that what will happened, आगे लेखिका ने बताया क्या होगा, what will be if Antarctica again become warm, जब आने वाले समय में जो अंटार्कटिका महाद्वीप है, धरती का भूभाग है, यदि ज़्यादा गर्म हो जाए तो क्या प्रभाव होगा आगे। Will be around to see it, क्या हम बच पाएंगे इसे देखने के लिए धरती पर। Or would we have gone the way the dinosaur, या जिस तरह से डायनासोर विनाश हो गए, नष्ट हो गए, उसी तरह से हम मानव प्राणी भी नष्ट हो जाएंगे। थैंक यू स्टूडेंट, इसको देख लेंगे।